Jus TV ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ KP Singh To The Point ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਗੱਲ To The Point ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਪਰ To The Point ਗੱਲ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸਵਾਲ ਇਹ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਸਵਾਲ ਇਹ ਵੀ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਵੀਹ ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਕੇਜ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ Politics ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਪਿਓਰਟੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਕੀ ਹੈ। ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਸਵਾਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪੁੱਛਾਂਗੇ, ਕਰੋਨਾ ਸੰਕਟ ਵਿੱਚ ਸਵਰਾਜ ਕਿੱਥੇ? ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਇੱਕੋ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਇਸ ਚਰਚਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਵੱਡਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਕਿ ਵੀਹ ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਦੇ ਪੈਕੇਜ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਲਈ ਕੀ ਹੈਗਾ। ਇਸ ਸਵਾਲ ਤੇ ਬਹਿਸ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਾਸ ਮਹਿਮਾਨ ਸਾਡਾ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਕੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਰੁਫ਼ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ, ਜਿਹੜੇ ਅਕਸਰ ਅੰਦੋਲਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿਰਤੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਲਈ, ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਚਿੰਤਤ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਾਮਿਆਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਸਵਾਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਪਏ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪਲਾਨ ਹੈਗਾ ਉਹ ਪਲਾਨ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਅਡਾਪਟ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ ਸਾਹਿਬ ਸਵਰਾਜ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ। ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਰ।
मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया। सत श्री अकाल, नमस्ते।
ਤੁਹਾਡੀ ਫਤਿਹ ਕਬੂਲ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ ਸਾਹਿਬ, ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਸਰ ਇਹੀ ਹੈ, ਵੀਹ ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਦਾ ਪੈਕੇਜ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਸ ਪੈਕੇਜ ਵਿੱਚ Politics ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਪਿਓਰਟੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ? ਬਹੁਤ ਸਧਾਰਨ ਸਵਾਲ ਕਰੂੰਗਾ ਸਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ।
ये आपको मैं भी साधारण जवाब देता हूं। आजकल क्या होता है, कभी-कभी एक आपको आता है ना पैकेज, कोई कंपनी भेजती है, कुरियर पैकेज लेके आता है, बड़ा सारा डब्बा होता है, आप डब्बे को खोलते हो किसी तरह, उसके अंदर से एक और डब्बा निकलता है, फिर आप उस डब्बे को खोलते हो, उसके अंदर से रैपिंग निकलती है, फिर आप उसको खोलते हो तो अंदर से छोटा सा तार निकलता है। ये वही वाला मामला है। ये जो पैकेज है ये बीस लाख करोड़ दरअसल कहते हुए मुझे अफसोस होता है, लेकिन ये तो धोखा है। देखो, दुनिया भर में जब हम पैकेज की बात करते हैं, कनाडा गवर्नमेंट पैकेज देती है, यूएस गवर्नमेंट पैकेज देती है। पैकेज का मतलब क्या है? सरकार अपनी जेब से पैसा निकालती है जो उसने पहले नहीं दिया होता, जेब से एडिशनल पैसा निकालती है और कहती है भाई ये दिया इस काम के लिए, आज आपको तकलीफ हुई उसके लिए हमने एडिशनल पैसा दिया, इसको कहते हैं पैकेज। हिंदुस्तान में क्या हो रहा है, सरकार कह रही है कि मैंने किसी और को बोल दिया कि वो आपको लोन दे दे और ये मेरा पैकेज है, मेरी जेब से कुछ नहीं गया, इसको पैकेज बोल रहे हैं। इसलिए हो ये रहा है कि ये बीस लाख करोड़ का जो पैकेज प्रधानमंत्री जी ने बोला है, इसमें हकीकत में जब आप आखिर में गिनती करेंगे आपको दो ढाई लाख से फालतू कुछ नहीं मिलेगा। मैं रजिस्टर लेके बैठा हूं, कल सरकार ने छह लाख करोड़ की डिक्लेरेशन की, मैंने एक एक आइटम देखा कि सरकार की जेब से कितना निकला है, पता लगा मैक्सिमम से मैक्सिमम पच्चीस हजार करोड़ सरकार की जेब से जाएगा, बाकी सब सरकार कह रही है मैंने कर्ज दे दिया। एक
ਯਾਦਵ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚੋਂ ਪੱਚੀ ਹਜ਼ਾਰ ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਜਾਊਗਾ। ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਹੈ ਸਰ, ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਆਊਗਾ ਕੀ?
आज हम किसान मजदूर की बात पे आते हैं। सरकार ने क्या कहा है किसान की, आप समझिए किसान की मांग क्या थी। मैं तो किसान आंदोलन से हूं, हम लोगों की किसान संघर्ष समिति की क्या मांग थी।
ਜੀ
नंबर एक, किसान को खास तौर पे जो फल सब्जी का किसान है वो तो बर्बाद हो गया, पोल्ट्री इंडस्ट्री बर्बाद हो गई, मिल्क लोगों को फेंकना पड़ा, जिन लोगों को नुकसान हुआ है उनके नुकसान की भरपाई कर दो, नंबर एक। नंबर दो, किसान की फसलों के दाम उसको मोल नहीं मिल रहे हैं क्योंकि चारों तरफ मार्केट बंद पड़ी है, तो उसको उसको जो नुकसान हुआ है उसका कॉम्पेंसेशन दे दो, प्राइस लॉस जो हुआ है कम से कम इतना तो कह दो कि हमने ज्यादा बड़ी कितनी भी एमएसपी डिक्लेयर की है वो एमएसपी तुम्हें दिलवा देंगे। तीसरी मांग किसान की ये थी कि भाई अब आ गया मौसम, नई फसल बीजनी है, बीज लेने का टाइम है, खाद लेने का टाइम है, इसमें थोड़ा सा किसान को मदद कर दो। और चौथी मांग ये थी कि दुनिया भर में ऑयल प्राइसेस गिर गए, कम से कम किसान के लिए डीजल तो सस्ता कर दो। चारों में से कोई बात नहीं हुई। क्या हुआ कि साहब आप लोन और ले लो, केसीसी के ऊपर लोन लेने की आपको फैसिलिटी मिल गई है। लोन तो किसान ले रहा है। लोन की हमारी मांग ये थी कि चलो तीन महीना आपने लोन देने के लिए जो हमें छूट दी है, तीन महीने का ब्याज तो माफ कर दो। आज मुख्य फाइनेंस मिनिस्टर जी ने कहा कि नहीं नहीं, वो ब्याज भी माफ नहीं होगा। तो क्या मिला किसान को? और मजदूर की बात तो करते हुए दिल में रोना आता है, जो तस्वीरें आप भी देख रहे हो, दिखा भी रहे होगे अपने दर्शकों को, इससे बुरे हालात आजाद हिंदुस्तान ने कभी नहीं देखे।
ਜੀ
अंग्रेजों के जमाने में ऐसा हुआ था, उसके बाद से आज हो रहा है। कैसे कैसे घिसट घिसट के लोग जा रहे हैं, रिक्शे पे जा रहे हैं, रेड़े पे जा रहे हैं, पैदल जा रहे हैं। और और आज हमारी देश की फाइनेंस मिनिस्टर ने हाथ झाड़ लिए, बिल्कुल कहा कि देखो जी, Punjab से जा रहे हैं बिहार, इधर Punjab सरकार जाने, वहां बिहार सरकार जाने, हम क्या कर सकते हैं। तो बहुत बढ़िया जी, जो इटली से आएगा वो इंडिया का सिटीजन है, उसके लिए हम चिंता करेंगे। जो चीन से आएगा हवाई जहाज से, उसकी चिंता करेंगे क्योंकि वो इंडिया का सिटीजन है। और जो बेचारा भैया Punjab से उत्तर प्रदेश वापस जाएगा वो उत्तर प्रदेश का सिटीजन है, वो इंडिया का सिटीजन नहीं है। ये सुन के मुझे बहुत अफसोस हुआ। और आज की सारी बात में मजदूर के लिए एक तो पॉजिटिव डिक्लेरेशन है, और वो ये है कि उनको पांच किलो अनाज मिलेगा, जिसके लिए हम पिछले पचास दिन से मांग कर करके थक गए हैं। चलिए वो हो गया, शुक्र है पचास दिन बाद ही किया। उसके अलावा मजदूर के लिए कुछ नहीं है आज के पैकेज में, सिर्फ फोकी बातें हैं, बड़े-बड़े डायलॉग हैं, कुछ नहीं मिला है मजदूर को। और अगर आज के हालात में आप मजदूर को कुछ नहीं दे सकते, जब हमारी आंख के सामने जो हो रहा है, तो कब देंगे हम मजदूर के लिए? इस देश में मुझे लगता है मजदूर होना सबसे बड़ा अपराध है। एक लॉ बना देना चाहिए कि आप मजदूर हो, इसका मतलब आपका अपराध है, आपको सजा मिलनी चाहिए।
ਸਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਲੇਬਰ ਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੱਭਦੇ ਪਏ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਲਾ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਟਾਕਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸਰ, ਪਰ ਇਸ ਕਟਾਕਸ਼ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਲੇਬਰ ਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਰਤੀਆਂ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸਰ।
ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਲੇਬਰ ਲਾਅ ਦੀ। ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਪਹਿਲੇ इस देश ਦੇ ਸਾਰੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ लोग, ये हमारे सीईओ नीति आयोग के, देश के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर क्या कह रहे थे? लेबर लॉ सारे बकवास हैं, लेबर लॉ को खत्म करो, लेबर लॉ को जब तक खत्म नहीं करेंगे तब तक देश आगे नहीं बढ़ सकता और आपको मजदूर ये सब खत्म कर दो। और आज हमारी वित्त मंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ के कहती हैं हम मिनिमम वेजेस को इंप्लीमेंट करवाएंगे, हम ये चीजें याद करवाएंगे, हम मजदूरों के लिए सिक्योरिटी सेफ्टी सुनिश्चित करेंगे। भाई या तो सरकार की आज वीरवार था, या तो वीरवार को पॉलिसी अलग होती है, मंगलवार को अलग होती है, तो भाई ठीक है वीरवार को ही फिर सारी बातें हम किया करेंगे। या हो सकता है फाइनेंस मिनिस्टर की अपने इकोनॉमिक एडवाइजर से बात ना होती हो, या फिर ये गोली दे रहे हैं, ये गोली दे रहे हैं हमारे सबको कि कोई नहीं करने की, मजदूर और किसान के लिए कुछ करने की कोई ਲੋੜ नहीं है, बस ਜਦੋਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋ ਜੇ ਇੱਕ ਦੋ ਚੰਗੇ ਚੰਗੇ ਡਾਇਲੌਗ ਦੇ ਦੋ और ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਬਸ यही सोचते ਨੇ।
ਯਾਦਵ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ, ਇਹ ਰਾਹਤ ਪੈਕੇਜ ਆ ਜਾਂ ਬਜਟ ਦੀਆਂ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟਸ ਹੈ?
केपी, मैं इसके बारे ज्यादा नहीं करना चाहूंगा क्योंकि सच बात यह है कि इस वक्त एक नए बजट की जरूरत है देश को, इसमें कोई शक नहीं।
ਹੂੰ
जो फरवरी में बजट पेश किया था वो अब बेकार हो चुका है क्योंकि अब देश बदल चुका है। तो बजट की अनाउंसमेंट हो, मुझे ऐतराज नहीं है, लेकिन कम से कम उसका ताल्लुक तो हो इस जो लॉकडाउन से। जैसे आपको बताता हूं, कल डिक्लेरेशन सरकार ने कर दी, जो डिस्कॉम है, इलेक्ट्रिसिटी कंपनियां हैं, उनको नब्बे हजार रुपए क्रेडिट दिया जाएगा। मैं पूछ रहा हूं जी इसका लॉकडाउन से क्या मतलब है? क्या लॉकडाउन में डिस्कॉम कंपनियां बैठ गई हैं? नहीं, ये तो पुरानी आपकी स्कीम थी, कंपनियां रेड में चल रही थी, आपने कभी उनको पैसा देना था, लॉकडाउन का फायदा उठा के आपने कहा चलो अब दे देंगे और उसको पैकेज में डाल दिया। लो जी, पैकेज से क्या मतलब है इसका? कल हमारी वित्त मंत्री जी ने कह दिया इतने लोगों को हमने इनकम टैक्स का रिफंड दे दिया। भाई इनकम टैक्स का रिफंड दे दिया, अभी लॉकडाउन से क्या इसका मतलब है, तो ही तो बताओ मेरे को। तो बगैर ऐसी ऐसी चीजों को डाला जा रहा है जिनका लॉकडाउन से कोई मतलब नहीं है, राहत से कोई मतलब नहीं है। आज जैसे अब ये डिक्लेरेशन कर दिया कि मजदूरों को सस्ता किराए का मकान मिले, इसके लिए हम बिल्डर लोगों को पीपीपी मॉडल से बिल्डिंग बनवाएंगे। तो जी बिल्डिंग बनेगी, उसके बाद मजदूर आएंगे, उसके बाद किराए पे लेंगे। और आपको पता भी होगा एलआईजी के लिए जो बिल्डिंग बनती है उसके अंदर रहता कौन है, आप भी उतना ही जानते हो, मैं भी उतना ही जानता हूं। तो ये खेल हो क्या रहा है, इसका मतलब क्या है देश से?
ਯੋਗਿੰਦਰ ਜੀ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਲਾਨ 2022 ਤੱਕ ਜਾ ਕੇ ਕਿਉਂ ਰੁਕ ਜਾਂਦੇ ਆ? ਜਿਹੜੀ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਰਿਲੀਫ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ, ਉਹ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਰਿਲੀਫ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਅਗਸਤ ਦਾ ਪਲਾਨ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਕਿ ਰਾਸ਼ਨ ਕਾਰਡ ਬਣ ਜਾਣਗੇ। ਰਾਸ਼ਨ ਤਾਂ ਅੱਜ ਚਾਹੀਦਾ ਸਰ। ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਰੁਕਦਾ ਨਾ ਸਰ। ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਪਲਾਨ ਦੱਸਦੇ ਪਏ, ਅੱਜ ਦਾ ਪਲਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ ਪਏ।
जब आज की कोई बात करने को हो नहीं तो फिर आप क्या करते हो? जब घर में बच्चा जोर से रो रहा होता है, जब उसके चोट लग गई, चोट आप ठीक कर नहीं सकते, तो आप क्या कहते हो? वो पता है वो कल पापा जी मिठाई लेके आएंगे और वो ना बहुत अच्छी मिठाई है बेटा, मतलब कमाल होगी, मैंने खाई, मेरे को बड़ा मजा आ गया। यही काम करते हो ना आप। या फिर आप कहते हो वो मच्छर को मार दिया, मच्छर को मार दिया, है ना। ये काम हो रहे हैं, सारा देश देख रहा है, मीडिया उसके अंदर पार्ट कर ले रहा है। ये क्या हो रहा है देश के अंदर, आप ही बताओ। कोई इनसे इतना नहीं पूछ सकता कि जी आपके पैकेज के अंदर है क्या, कहाँ है, दिखा तो दो। और दुनिया भर में इसको पैकेज नहीं कहा जाता, इसका दूसरा नाम है। इस देश का मीडिया इतना सवाल भी इनसे नहीं पूछ रहा है। सारे देश के सामने झूठ चल रहा है, सारे लोग बैठ के डमरू बजा रहे हैं, सारे लोग बैठ के थालियां बजा रहे हैं, कोई सवाल नहीं पूछ रहा है ऐसा हक का।
ਸਰ, ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਉੱਥੇ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਸੁਣੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਦੋਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਸਵਾਲ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾਗਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਇਹਦਾ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗੀ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਸਰ, ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਪਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ ਕੀ?
आ, तो फिर आप देश के माध्यम से, टीवी के माध्यम से सवाल पूछिए, सवाल इनसे पूछिए कि आज हिंदुस्तान का वो मजदूर, वो गरीब क्यों सड़क पे चल रहा है। जो तस्वीरें देखता हूं मेरा तो मतलब सच में समझ नहीं आता क्या करें। परसों मैंने देखा अपने Punjab के नंगल से कोई परिवार जा रहा था हरदोई यूपी के अंदर, 800 किलोमीटर का डिस्टेंस, औरत का पांव टूटा हुआ, फ्रैक्चर उसका पांव है, बच्चे को गोद में लिया हुआ है, और आदमी एक मतलब रेड़ा सा जो होता है ना, जो मंडियों में यूज करते हैं, उसके ऊपर अपने फ्रैक्चर वाली बीवी को बैठा के लेके जा रहा है।
ਜੀ ਜੀ
मतलब शर्म से डूब मरना चाहिए। ये चीजें, तस्वीरें आप दिखाइए, बस यही इसका सवाल है। ये जब सवाल होंगे तो जवाब देना पड़ेगा, नहीं तो किसी को सड़क पे आना पड़ेगा। और क्या करें डेमोक्रेसी में, आप ही बताओ।
ਸਰ, ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਪਲਾਨ ਤੇ ਸਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਹੈ ਕੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਸਰ ਹੋਰ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਰਹਿਣ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜੀ ਫੈਕਟਰੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਨਖਾਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਮਿਕ ਟ੍ਰੇਨ ਚਲਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਭਜਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੀਜੇ ਪਾਸੇ ਹੈ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸ਼ਰਮਿਕ ਟ੍ਰੇਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੇ ਤੇ ਤੁਰ ਤੁਰ ਕੇ ਪੈਦਲ ਚੱਲ ਚੱਲ ਕੇ ਮਰਦੇ ਪਏ ਆ। ਸਾਡਾ ਪਲਾਨ ਹੈ ਕੀ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਡਬਲ ਫੇਸਿਸ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਚਿਹਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕੀਏ, ਮਜ਼ਦੂਰ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਸਕੀਏ? ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਖੁਦ ਸ਼ਰਮ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈ ਸਰ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਰਸਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਦਿਖ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਦਾ ਚਿਹਰਾ ਉਹਨੂੰ ਦਿਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕੂੰਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ। ਜੋਗਿੰਦਰ ਜੀ,
सच बात यह है कि मजदूर और किसान इस देश की हर प्लानिंग के अंदर आफ्टर थॉट होता है, प्लान बन जाती है, डिक्लेयर होगी। अब आप सोचो, लॉकडाउन के बाद गाइडलाइन आती है, गाइडलाइन में इसका जिक्र भी नहीं है कि किसान के लिए फसल काटने का मौसम है।
और गाइडलाइन में बाद में भी प्रवासी मजदूर का नाम नहीं है। इनको ये बात ख्याल ही नहीं आती, ये इनके दिमाग में नहीं, आफ्टर थॉट है, पूरी प्लान बन जाती है, अच्छा अच्छा वो रह गया, चलो यार कुछ नहीं, उसके लिए भी कुछ कर देते हैं। कोई प्लान नहीं है। होना क्या चाहिए था, आप लॉकडाउन से पहले तीन चार दिन का टाइम दो, कहो कि भाई जिसने जाना है चले जाओ, और तब अगर जाते तो इंफेक्शन होने का चांस बहुत कम था, क्योंकि उस वक्त तो सिर्फ 500 इंफेक्शन पूरे देश में थे, आज उससे 100 गुना ज्यादा इंफेक्शन है। तो पहले ये होना चाहिए था। नंबर दो, जो पीछे रह गए उसको एश्योरेंस होना चाहिए था, कोई नहीं, तेरे पानी का, तेरे खाने का, तेरे रहने का इंतजाम सरकार करेगी। आज ये जो लोग कह रहे हैं ना कि जी वो लेबर चला गया तो इंडस्ट्री का क्या होगा, देश की इकोनॉमी का क्या होगा, मैं कह रहा हूं भाई पिछले पचास दिन चिंता नहीं हुई आपको? वो आदमी बगैर खाए पिए बैठा है, वो आदमी बिहार जो पैसा भेजता था वो बिहार से पैसा मंगवा रहा है, जो पैसा भेजा करता था आज वो पैसा मंगवा रहा है, तब आपको चिंता नहीं हुई। जब वो खाली घर पे बैठा था चिंता नहीं हुई, जब उसका मकान मालिक उसको कमरे से बाहर निकाल रहा था तब चिंता नहीं हुई। अब जब वो जा रहा है तो कह रहे हैं हाय हाय हमारी इंडस्ट्री का क्या होगा, हम क्या करेंगे। इसका मतलब है वो मजदूर नहीं है, गुलाम है आपके लिए, गुलाम की तरह रखना चाहते हो। और ये कैसे कबूल हो सकता है? और सच बात ये है कोई योजना नहीं है, आज भी योजना नहीं है। ये कहना कि सरकार 85% दे रही है बिल्कुल झूठ है। मजदूर आज भी ट्रेन के अंदर जितना पहले एक साल पहले देता था पैसा, उससे पचास रुपए फालतू दे रहा है, कम नहीं दे रहा है।
ਇਹ ਦੁਬਾਰਾ ਦੁਹਰਾਇਆ ਗਿਆ 85% ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਜੋਗਿੰਦਰ ਜੀ, ਦੁਬਾਰਾ ਦੁਹਰਾਇਆ ਗਿਆ, ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਦੁਬਾਰਾ, ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਦੱਸਿਆ 85% ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ, 15% ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ।
और इस बात को कोई कह नहीं रहा। अफसोस, आज आज वित्त मंत्री ने फिर इस झूठ को बोला। झूठ क्या है इसमें? सरकार जो हमेशा सब्सिडी रेलवे में देती आ रही है, पिछले पचास साल से जो सब्सिडी मिल रही है, उसको एक स्पेशल कंसेशन की तरह पेश कर रही है। भाई ये जो पिचासी परसेंट या पचास परसेंट या साठ परसेंट जो भी आप देते थे, क्योंकि रेलवे का जितना खर्च होता है उससे कम चार्ज करती है रेलवे पैसेंजर को, ताकि रेलवे माल भाड़े से अपना पैसा वसूल करती है। ये पिछले सत्तर साल से हो रहा है, इसमें कोई नई बात नहीं है। आज आप अचानक इसको पेश करते हो जी हमारा कंट्रीब्यूशन है, और आम जनता सोचती है कि ठीक है मजदूर की जो टिकट है उसमें से पिचासी परसेंट सरकार ने पे कर दिया। हकीकत ये है कि मजदूर की टिकट तो बढ़ गई है पहले से, एक पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं दे रही है। और पता है केपी इसमें कितना पैसा लगता?
ਜੀ।
अगर सरकार अपने सारी ट्रेन मुफ्त कर देती मजदूरों की, मैंने कैलकुलेट किया है तीन सौ ट्रेन तीस दिन एक महीने तक चलती, सिर्फ एक हजार करोड़ का खर्चा था, सिर्फ एक हजार करोड़, इससे फालतू का खर्चा नहीं है। इंडियन रेलवेज के लिए चवन्नी के बराबर है पैसा, वो नहीं किया, मजदूर के लिए इतना हम नहीं कर सकते। मैं तो शर्मसार हूं, सच मुझे समझ नहीं आता क्या कह दें, क्या करें इस देश में।
ਸਰ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕਹਿ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਯੂਪੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਬਿਹਾਰ ਆ, ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਆਪਦੇ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਨਰੇਗਾ ਤਹਿਤ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਦਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬੜੇ ਸਾਰੇ ਆਂਕੜੇ ਆ ਯਾਦਵ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਟਾਈਮ ਵੇਸਟ ਹੋਊਗਾ ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਂਕੜੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪਊਂਗਾ ਸਰ ਤਾਂ।
बहुत ज्यादा आंकड़े इसीलिए बोले जाते हैं जब कहने को कुछ नहीं होता। जब <laughs> कोई बहुत ज्यादा बोलता है ना तो मैं कहता हूं यार लगता है आज कहने को कुछ नहीं है इसलिए इतनी लंबी स्पीच दे रहे हो, क्योंकि कहने को कुछ नहीं है।
ਹੂੰ
मनरेगा की हकीकत ये है कि मनरेगा में पिछले साल मार्च के दौरान जो काम हुआ था उससे 10% काम हुआ है इस साल मार्च के अंदर। मनरेगा की हकीकत ये है कि सरकार बढ़ाने को तैयार
ਸਰ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਰੋਕ ਰਿਹਾ ਸਰ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਸਰਕਾਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਮਨਰੇਗਾ ਤਹਿਤ 40% ਮਜ਼ਦੂਰ ਵੱਧ ਗਏ ਆ।
आ, ये बिल्कुल झूठ बोल रही है सरकार, और मैं अभी इसके बारे में ट्वीट भी करने वाला हूं, एक्चुअल आंकड़े, मैं आंकड़े आपको बता भी सकता हूं। सरकार झूठ बोल रही है, 40% नहीं बढ़े हैं। आप इसको वो वो कर रहे हैं, उसको मार्च के महीने में जब सब कुछ रुक गया था उससे कंपैरिजन करके दिखा रहे हैं आप। एक्चुअली पिछले साल इसी महीने से देखो कोई 40% नहीं बढ़े हैं, सरकार ऐसी बातें फैला रही है।
ਸਰ ਇੱਕ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੀ ਦਿਹਾੜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਅਸੀਂ ਵਧਾਤੀ 182 ਰੁਪਏ ਤੋਂ 202 ਰੁਪਏ ਕਰਤੀ ਹੈ ਰੋਜ਼ਾਨਾ।
पहली बात तो आप Punjab में हो, Punjab में 202 रुपए की दिहाड़ी का क्या मतलब है? आप जाके पूछो, आप जाओ अपने पिंड में किसी को कहो 202 रुपए दूंगा आ जा, वो आप पे हंसेगा Punjab में। और दूसरी बात ये है कि ये कोई नई डिक्लेरेशन नहीं है, हर साल मनरेगा के वेजेस में रिवीजन हुआ करता है और ये बिल्कुल रूटीन एनुअल रिवीजन है जो 3 महीने पहले हो जाना चाहिए था, जो अब पेश किया जा रहा है।
ਮੈਨੂੰ ਸਰ ਸੌਖੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਸ ਪੈਕੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ 20 ਲੱਖ ਕਰੋੜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਕੇਜ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇੰਨੀ ਅਮਾਉਂਟ ਬੋਲਦਿਆਂ ਵੀ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਸਰ, ਜਦੋਂ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਇਹ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਤੱਕ ਕੀ ਪਹੁੰਚਦਾ ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਰ, ਕੋਈ ਸਮਝਾ ਸਕਦੇ ਹੋ?
देखिए मैं आपको बता दूं, अंदाजा बता देता हूं, अब तक इन्होंने आधे डिक्लेरेशन कर दिए हैं।
ਹਾਂ ਹੂੰ
जब आप टोटल लगाओगे तो 20 लाख करोड़ नहीं, आपको शायद 2.5 या 3 लाख करोड़ का एक्चुअली मिलेगा। 2.5-3 लाख तो एक्चुअल है, बाकी पैडिंग है, पैकेजिंग है, फूफा है, हवाई बातें हैं। और वो क्यों है? क्योंकि सरकार कहती है हमारे पास पैसा नहीं है। पैसा क्यों नहीं है? क्योंकि पहले रिजर्व बैंक से जितना लेना था आप उसके सर पे बंदूक रख के निकाल चुके हो। पैसा क्यों नहीं है? क्योंकि पहले जब पेट्रोल के दाम कम होते थे आपने फिजूल खर्ची उसकी कर ली। और पैसा क्यों नहीं है? क्योंकि अमीर के ऊपर टैक्स लगाने की आप में हिम्मत नहीं है। आज जबकि पूरे यूरोप में वेल्थ टैक्स है, आप वेल्थ टैक्स नहीं लगाना चाहते। जाते जाते केपी भाई आपको मैं वेल्थ का आंकड़ा बता दूं।
ਹੂੰ
हिंदुस्तान के टॉप 1% लोगों, सिर्फ 1%, 99 को छोड़ दो, टॉप के 1% लोगों के पास कितनी वेल्थ है? उनकी प्रॉपर्टी 300 या 400 लाख करोड़ रुपए की है।
Modi ji 20 लाख करोड़ के पैकेज की बात कर रहे हैं। इस देश के अमीरों की जेब में 300 से 400 लाख करोड़ रुपया पड़ा है। उस पर अगर आप 2% टैक्स लगा दो तो 6-8 लाख करोड़ तो आपके पास आ जाएगा। लेकिन उसके लिए हिम्मत चाहिए, उसके लिए अडानी और अंबानी के सामने खड़े होने की हिम्मत चाहिए, जो कि इस सरकार में नहीं है। हकीकत ये है।
ਸਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜੀ ਸਮਝਾ ਦਿਓ ਯਾਦਵ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 1% ਹੈਗਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੇ ਵੈਲਥ ਕਿੰਨੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਵੈਲਥ ਟੈਕਸ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਵੇਂ ਫੋਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਸਰ, ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਐਕਟ ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਪਦਾ ਦੇ ਸਮੇਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਅਮੀਰਾਂ ਨੂੰ ਫੜ ਸਕੀਏ ਕਿ ਭਾਈ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੋ? ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਐਕਟ ਹੈਗਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ? ਹਿੰਮਤ ਛੱਡੋ ਸਰ, ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਤਹਿਤ ਕੋਈ ਹੈ?
बहुत बिल्कुल कानून के तहत आपको सिर्फ एक चीज देखिए, वेल्थ टैक्स हिंदुस्तान में 2015 तक हुआ करता था, जिसको अरुण जेटली जी ने खत्म किया है।
ਹੂੰ
वेल्थ टैक्स आपको सिंपली एक ऑर्डिनेंस जारी करना है और कहना है कि हमने फाइनेंस एक्ट को अमेंड कर दिया है और फाइनेंस एक्ट को अमेंड करके हमने वेल्थ टैक्स जिसको 2017 में हमने खत्म किया था उसको रीइंट्रोड्यूस कर दिया है और अगले साल और इस साल से 1% वेल्थ टैक्स होगा, बिल्कुल सिंपली कहा जा सकता है। और डिजास्टर के तहत तो सरकार बिल्कुल 100% कर सकती है, इसमें कोई शक नहीं है। जो कमी है पॉलिटिकल will की कमी है, कमी है जिगरे की कमी है, कमी है हिम्मत की कमी है, कमी है अपने दोस्त की जेब में हाथ डालने की जो इच्छा नहीं हो रही उसकी कमी।
ਸਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਭਾਸ਼ਣ ਸੁਣਨ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦੇ ਹੁੰਨੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਸਰ, ਭੂਮਿਕਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਣਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਭੂਮਿਕਾ ਬਣਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲਦੇ ਆ, 20ਵੇਂ ਮਿੰਟ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਅਨਾਉਂਸਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਦੋਂ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ Modi 8 ਵਜੇ ਬੋਲਦੇ ਆ, ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ 4 ਵਜੇ ਬੋਲਦੇ ਆ, 8 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ ਦਾ ਪਲਾਨ ਕੀ ਹੈਗਾ ਤੇ ਸੀਰੀਜ਼ ਕਿੰਨੀ ਲੰਬੀ ਚੱਲੂਗੀ ਸਰ?
<laughs> हमारे एक दोस्त ने कहा कि अब ये तो सीरियल हो गया, धारावाहिक वो सीरियल हो गया, कुछ वैसा मामला शुरू हो गया। खैर देखिए, मेरे ख्याल में इनका सिंपल तरीका है। वो पुराने जमाने में मैकियावेली ने कहा था कि अच्छी खबर कोई देनी हो तो उसको टुकड़ों टुकड़ों में बांट के देना चाहिए, जितना लंबा खींच सको तब देना चाहिए। बुरी खबर देनी हो तो एक झटके में देनी चाहिए या चुप्पी रखनी चाहिए उसके बारे में। वो खेल खेला जा रहा है। ये बहुत बड़ा पब्लिक रिलेशंस गिमिक इस देश के साथ हो रहा है। मुझे उम्मीद है कि आपके दर्शक, खास तौर पे क्योंकि Punjab के दर्शक पूरी दुनिया के बारे में भी थोड़ी बहुत जानकारी रखते हैं, पता है कि दुनिया में पैकेज का क्या मतलब होता है, तो ये जो खेल इस देश में पैकेज के नाम पे हो रहा है उसकी सच्चाई हम समझ सकेंगे और दुनिया को समझा सकेंगे। जब पूरी दुनिया में कहते हैं 2% 5% जीडीपी का मिला है, उसका मतलब कुछ और होता है।
तब अमेरिका सरकार सीधा लोगों की जेब में डॉलर डालती है। जब कनाडा का प्राइम मिनिस्टर बोलता है, सीधा लोगों के अकाउंट में पैसा भेजता है। जब हमारा प्राइम मिनिस्टर बोलता है तो वो ये नहीं कह रहा, कुछ और ही चीज को हमने पैकेज बना दिया। इस सच को हम बताएंगे। मैं आपसे माफी मांगना चाहूंगा कि इस बात को अभी खत्म करना पड़ेगा।
ਇੱਕ ਦੋ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ ਲੈਣੇ, ਇੱਕ ਦੋ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ ਜੋਗਿੰਦਰ ਜੀ, ਇੱਕ ਦੋ ਆਖਰੀ ਸਵਾਲ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਮੰਗ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਰਿਲੀਫ ਫੰਡ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿਓ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸੀਐਮ ਹੈ ਚਾਹੇ ਪੀਐਮ ਹੈ।
जी।
ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੰਗਣ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਥਿਤੀ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਮੰਗਣਾ ਹੀ ਪਊਗਾ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਫੰਡ ਦੇ ਦਿਓ ਬਸ? ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਮਰੀਕਾ ਕੈਨੇਡਾ ਵਰਗੇ ਡਾਲਰ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਜੇਬ 'ਚ।
आ, हकीकत ये है कि पीएम केयर फंड है क्या, मुझे आज तक पता नहीं है। उसमें प्रधानमंत्री तो उसके ट्रस्टी हैं, उसके अलावा कौन-कौन है मुझे आज तक पता नहीं है। उसका हिसाब किसके सामने जाएगा मुझे आज तक पता नहीं है। दुनिया में कहीं भी इस तरह के काम नहीं होते, इसलिए इसके बारे में क्या बोलूं मुझे तो समझ ही नहीं आता।
ਜੋਗਿੰਦਰ ਜੀ, ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਵਰਾਜ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਦੇ ਪਏ ਹੋ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦੋਲਨ ਵੀ ਮੈਂ ਬੜੇ ਕਵਰ ਕੀਤੇ ਆ। ਜੋਗਿੰਦਰ ਜੀ, ਸਵਰਾਜ ਮਿਲੂਗਾ ਕਦੇ ਜਾਂ ਸਵਰਾਜ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਰਹਿ ਜਾਊਗਾ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਚਰਚਾ ਕਰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਤੇ ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਵਰਾਜ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਵਾਂਗੇ?
केपी भाई, बस एक चीज कह सकता हूं, स्वराज अगर मिलेगा तो कहीं ऊपर से नहीं आएगा, स्वराज मिलेगा तो लड़के मिलेगा, संघर्ष करके मिलेगा। ये जो मजदूर आज अपने अपने गांव घिसट के जा रहे हैं, उनको एक दिन झंडा उठाना पड़ेगा। अगर वो हाथ जोड़ के मांगेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा, जिस दिन मुट्ठी बंद करके मांगेंगे उस दिन कुछ हासिल करेंगे। लड़ाई है, जारी रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया।
ਸਵਰਾਜ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਆਖਰੀ ਲਾਈਨ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ, ਜੇ ਸਵਰਾਜ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ? ਬਹੁਤ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਮੈਨੂੰ ਜੋਗਿੰਦਰ ਜੀ।
सच बात यह है कि इस देश के जितने लोग इस देश के फ्यूचर में यकीन करते हैं और जो सोचते हैं कि मजदूर और किसान इस मुल्क को बनाता है, उनको आज बाकी सब चीजें भूल के एक दूसरे के साथ इकट्ठा होना होगा, एक दूसरे के साथ खड़ा होना होगा।
ਚਲੋ, ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ, ਤੁਸੀਂ ਵਕਤ ਦਿੱਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੀਮਤੀ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ। ਇਹ ਸਨ ਸਵਰਾਜ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲ ਲਿੱਤੇ ਹੈ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਸਵਰਾਜ ਤੇ ਇੱਕ ਉਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੁਕਿਆ ਹੋਇਆ ਦਰਦ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜੋ ਦਰਦ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਦਰਦ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਇਸ ਆਪਦਾ ਨਾਲ ਲੜਨ ਦੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕੀ ਹੈ, ਸਿਆਸਤ ਤੋਂ ਪਾਸੇ ਹੋ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸੱਚ ਦੱਸਣਾ ਪਵੇਗਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਪੈਕੇਜ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿਓਰਟੀ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਕੀ ਹੈ, ਪੈਕੇਜ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਹਦੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਪੈਸਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਗਰੀਬ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ, ਲੋੜਵੰਦ ਕਿਸਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਉਹਦਾ ਕੁਝ ਬਣੇਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਣੇਗਾ। ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਹੈਗਾ। ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਉੱਪਰਲੀਆਂ ਚੋਪੜੀਆਂ ਚੋਪੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਹੋਵੇਗਾ। ਸਵਰਾਜ ਦਾ ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਬਣਨਾ ਹੈਗਾ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੁਧਾਰਨਾ ਪਵੇਗਾ। ਯੋਗਿੰਦਰ ਯਾਦਵ ਹਰੀ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕਿਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਉਸ ਸਵਾਲ ਦਾ ਮੈਂ ਨਿੱਜੀ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ। ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।